नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, VDO Re-exam के लिए जीके और जीएस की जो मोस्ट एक्सपेक्टेड प्रश्नों की हम सीरीज चला रहे हैं, उसमें आज हम कवर करने वाले हैं इस सीरीज का पार्ट नंबर सेवन। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि आज के इस भाग सात में हमने कौन-कौन से बेहतरीन प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। अभी तक हमने छः इंपॉर्टेंट वीडियोस को अपलोड कर दिया है। ये छः इंपॉर्टेंट वीडियोज आपके वीडियो की परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो पिछले अगर छः वीडियोज़ को आपने नहीं देखा तो उनको एक बार जरूर देख लीजिएगा। पहले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, बंगाल का विभाजन कब किया गया था? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एग्जैक्ट डेट आपको पता होनी चाहिए बंगाल के विभाजन की। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 16 अक्टूबर 1905, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और किसके द्वारा किया गया था बंगाल का विभाजन? तो लॉर्ड कर्जन इस समय वाइसराय हुआ था, तो कर्जन के द्वारा ही जो है बंगाल का विभाजन किया गया था 16 अक्टूबर 1905 को। तो ये डेट आपके दिमाग में बैठ जानी चाहिए, डायरेक्टली डेट भी आपसे एग्जाम में पूछी जाएगी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत की तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? हमारी जो तीनों सेनाएँ होती हैं, थल सेना, वायु सेना और जल सेना, इसके तीनों, अ, सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति कौन होते हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रेसिडेंट हमारे जो होते हैं ये तीनों सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति होते हैं। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, यहाँ पे आप देख लीजिए कि हमारे तीनों सेनाओं के प्रमुख वर्तमान में कौन-कौन से, यहाँ से एग्जाम में प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की, यानी कि वर्तमान में हमारे सीडीएस कौन है? तो लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान हमारे वर्तमान में सीडीएस हैं। वही हमारे पहले सीडीएस कौन थे? कमेंट बॉक्स में आप इसका जवाब दीजिएगा कि हमारे पहले सीडीएस, हमारे पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन थे। इसके बाद हमारे थल सेना प्रमुख कौन है? मनोज पांडे हैं, उनतीसवें नंबर के हैं। वायुसेना प्रमुख हमारे हैं वी आर चौधरी, सत्ताईसवें नंबर के हैं। इसके अलावा नौसेना प्रमुख हमारे हैं आर हरि कुमार, जो कि पच्चीसवें नंबर के हैं। तो ये सेनाओं के हमारे प्रमुख कौन है, इनको भी आप एक बार याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 29 जून, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। 29 जून को बर्थडे होता है किसका? पीसी महालनोबिस का। तो पीसी महालनोबिस का जो बर्थडे होता है भारत में, इसको हम नेशनल स्टैटिस्टिक्स यानी कि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाते हैं। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, पीसी महालनोबिस को जो है हम सांख्यिकी का पिता भी कहते हैं। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भूटान का यहाँ पे राष्ट्रीय खेल पूछा गया है कि भूटान का राष्ट्रीय खेल निम्नलिखित में से कौन सा है?
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीरंदाजी, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तीरंदाजी जो है भूटान का राष्ट्रीय खेल है, तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है आपसे पूछा जा रहा है। सबसे प्राचीन वेद का आपको नाम बताना है। तो आपको पता होगा कि हमारे चार वेद हैं। चार वेद कौन कौन से हैं तो आप याद रखिएगा, एक आपका हो गया ऋग्वेद, एक आपका हो गया कौन सा, और एक आपका ऋग्वेद हो गया, एक अथर्ववेद, यजुर्वेद और सामवेद। ये हमारे चार वेद हैं। इनमें से सबसे प्राचीन वेद हमारा कौन सा हो जाएगा? तो आप याद रखिएगा ऋग्वेद जो है यह हमारा सबसे प्राचीन वेद है। तो इसके बारे में याद रखिएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऋग्वेद, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही सही हो जाएगा। ऋग्वेद को प्राचीनतम वेद माना जाता है। तथा इसमें कुल कितने मंडल हैं? तो ऋग्वेद में आपको दस मंडल मिलेंगे, तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। इसके अलावा एक हज़ार अट्ठाईस इसमें आपको सूक्त मिलेंगे, एक हज़ार अट्ठाईस जो है आपको सूक्त मिलेंगे ऋग्वेद में, तो ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। तथा ऋग्वेद को पढ़ने वाले ऋषि को हम क्या कहते हैं? होत्री। ऋग्वेद को पढ़ने वाले जो ऋषि होते हैं उनको हम होत्री के नाम से जानते हैं, तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। तथा जो ऋग्वेद का तीसरा मंडल है, तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का जिक्र है। इसके अलावा ऋग्वेद का जो दसवां मंडल है उसमें चतुर्वर्ण व्यवस्था का उल्लेख किया गया है, तो ये फैक्ट आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, बंगाल विभाजन को किस वर्ष में रद्द किया गया था? पहले प्रश्न में मैंने मैंने आपसे डिस्कस किया था कि सोलह अक्टूबर, 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन किया गया था कर्जन के द्वारा। तो यहाँ पे पूछा क्या जा रहा है कि बंगाल का जो विभाजन हुआ था उसको किस वर्ष में रद्द कर दिया गया था? तो आप याद रखिएगा 1911 में दिल्ली दरबार होता है। इसी 1911 के दिल्ली दरबार में बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया जाता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तो ऑप्शन आपका जो यहाँ पे ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, इसके बारे में आप याद रखिएगा। इस समय वायसराय कौन था? तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। आप याद देखिएगा लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के द्वारा 1911 में दिल्ली दरबार का आयोजन किया जाता है और इसी दिल्ली दरबार में ब्रिटेन के सम्राट आते हैं तथा इसी दिल्ली दरबार में यह घोषणा की जाती है कि जो बंगाल के विभाजन उसको रद्द किया जाता है। इसके अलावा एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होती है यहाँ पे इस, आ, इस दिल्ली दरबार में। क्या होता है कि इसी दिल्ली दरबार में बंगाल के विभाजन को तो रद्द कर दिया जाता है, परंतु जो भारत की राजधानी है उसको कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की भी बात की जाती है। तो ऑफिशियल रूप से जो भारत की राजधानी है वो कलकत्ता से दिल्ली कब बनती है? तो 1912 में। तो आप याद रखिएगा घोषणा तो 1911 के दिल्ली दरबार में ही हो जाती है कि जो इंडिया की राजधानी है वह कलकत्ता से दिल्ली बनाई जाएगी, लेकिन ऑफिशियल रूप से आधिकारिक तौर पे 1912 में जो दिल्ली है वह भारत की राजधानी बनती है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु की सीमा कितनी है?
अगर आपको राज्यसभा का मेंबर बनना है तो आपकी कम से कम कितनी उम्र होनी चाहिए? तो आप याद रखिएगा, कम से कम उम्र आपकी होनी चाहिए तीस वर्ष। अगर आपको राज्यसभा का मेंबर बनना है तो ऑप्शन आपका यहाँ पे बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। वहीं लोकसभा का मेंबर बनने के लिए जो है पच्चीस वर्ष की उम्र सीमा कम से कम होनी चाहिए। तो इसके बारे में आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत सरकार ने राजपथ और सेंट्रल विस्टा लॉन का नाम बदलकर क्या कर दिया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। तो भारत सरकार के द्वारा राजपथ और सेंट्रल विस्टा लॉन का जो नाम है यह बदल कर कर दिया गया है कर्तव्य पथ। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, ऑप्शन आपका जो ए है, ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम कहाँ पर अवस्थित है? मासिनराम की लोकेशन आपको बताने कि किस भारतीय राज्य में आपको मिलेगा जहाँ पे सर्वाधिक वर्षा रिकॉर्ड की जाती है। तो यह आपको मिलेगा और मेघालय में, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है, मेघालय में। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, एशियाई विकास बैंक का हेडक्वार्टर आपसे पूछा गया यहाँ पे। तो एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय आपको कहाँ पर मिलेगा? तो फिलीपींस के मनीला में, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। फिलीपींस के मनीला में जो है एशियाई विकास बैंक का हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। चलिए दो इंपॉर्टेंट बैंकों का मैं आपसे हेडक्वार्टर पूछ रहा हूँ, उनका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। एक आपका हो गया BRICS bank, BRICS bank, BRICS bank का हेडक्वार्टर आपको पूछना बताना है कि ब्रिक्स बैंक जो होता है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। इसके अलावा आपको बताना है कि वर्ल्ड बैंक का जो है हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, स्वराज पार्टी का गठन कब किया गया था? स्वराज पार्टी का गठन कब किया गया था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक जनवरी 1923 को, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। एक जनवरी दो उन्नीस सौ तेईस को जो है स्वराज पार्टी का गठन किया गया था। यहाँ पे इसके बारे में थो, थोड़ी सी डिटेल भी लिखी गई है जिसको आप देख सकते हैं। और जनवरी 1923 में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के द्वारा स्वराज पार्टी का गठन किया गया था। चितरंजन दास इसके अध्यक्ष थे और मोतीलाल नेहरू जो है इसके महामंत्री थे। किसकी बात यहाँ पे हो रही है? तो स्वराज पार्टी की यहाँ पे बात हो रही है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा बैक्टीरिया जनित रोग नहीं है? इसमें से कौन सा बैक्टीरिया जनित रोग नहीं है आपसे पूछा जा रहा है। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो इस प्रश्न का आप सभी लोग जवाब दीजिएगा कि इसमें से कौन सा जो है बैक्टीरिया से रोग नहीं फैलता है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इसके बाद अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, यहाँ पे आप देख लीजिए बैक्टीरिया जनित कौन कौन से रोग हैं और विषाणु जनित कौन कौन से रोग हैं। और यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में बनता है, तो चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और चाहे तो वीडियो को पॉज करके इसको आप पढ़ सकते हैं। जो जो भी बैक्टीरिया से रोग होते हैं उनको मैंने यहाँ पे लिख दिया है, और इसके अलावा जो जो भी वायरस यानी कि विषाणु से रोग होते हैं उनको भी मैंने लिख दिया है। तो इसको चाहे तो आप नोट डाउन भी कर सकते हैं, चाहे तो इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, अस्पताल में निम्नलिखित में से किस विभाग में कैथ लैब देखने को मिलती है? अस्पताल के किस विभाग में आपको कैथ लैब देखने को मिलेगी? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे जो आपका है कार्डियोलॉजी विभाग, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो आपका कार्डियोलॉजी विभाग होता है इसमें आपको कैथ लैब देखने को मिलेगी, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय एकता दिवस नेशनल इंटीग्रेशन डे आपका कब मनाया जाता है? तो जो राष्ट्रीय एकता दिवस है आपका मनाया जाता है 31 अक्टूबर को। तो आप याद रखिएगा ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा, आप इसे याद रखिएगा। वहीं 23 जनवरी को हम क्या मनाते हैं? तो पराक्रम दिवस के रूप में मनाते हैं। 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो जयंती है उसको भारत सरकार अब 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मना रही है। इसके अलावा 29 अगस्त को हम क्या मनाते हैं? तो नेशनल स्पोर्ट्स डे, यानी कि राष्ट्रीय खेल दिवस जो है आपका 29 अगस्त को मनाया जाता है। यह किसकी जयंती होती है, किसका बर्थडे होता है? तो मेजर ध्यानचंद का जो बर्थडे होता है भारत में 29 अगस्त को, उसको हम राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाते हैं। वहीं भाला फेंक दिवस आपका 7 अगस्त को मनाया जाता है। इसी दिन जो है नीरज चोपड़ा के द्वारा भाला फेंक में टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता गया था, तो इसी की याद में 7 अगस्त को भाला फेंक दिवस मनाया जाता है भारत सरकार के द्वारा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पे सारे इंपॉर्टेंट दिवस लिखे गए हैं जिनको आप देख सकते हैं, सभी इंपॉर्टेंट हैं, सभी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, लॉफिंग गैस कौन सी है? इसमें से लॉफिंग गैस का आपको नाम बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नाइट्रस ऑक्साइड, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। नाइट्रस ऑक्साइड जो है इसमें से लॉफिंग गैस का एग्जाम्पल है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, नर्मदा के अतिरिक्त कौन सी दूसरी नदी अमरकंटक से निकलती है? अमरकंटक से इसमें से कौन सी नदी निकलती है आपको बताना है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? एक तो नर्मदा आपकी निकलती है, इसके अलावा आपकी सोन, ये दो नदियाँ जो है अमरकंटक के पठार से निकलती हैं, तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, सोन। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, राज्यसभा में कार्यवाहियों का संचालन कौन करता है? राज्यसभा में कार्यवाहियों का संचालन किसके द्वारा किया जाता है? तो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। हमारे जो उपराष्ट्रपति होते हैं ये राज्यसभा के सभापति होते हैं, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यानी कि भारत के उपराष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में कार्यवाहियों का संचालन किया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत और श्रीलंका को अलग करने वाली जलराशि कौन सी है?
तो आप याद देखिएगा पाक जल संधि, जिसको हम पाक स्ट्रेट के नाम से जानते हैं, यह भारत और श्रीलंका के मध्य आपको मिलेगी। यह भारत और श्रीलंका को अलग करती है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, एल्युमिनियम किस खनिज से प्राप्त किया जाता है? तो आप याद देखिएगा बॉक्साइट से, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, बॉक्साइट से। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हमारे संविधान के किस भाग में तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? सिंपल से यहाँ पे पूछा गया है कि हमारे भारतीय संविधान का कौन सा पार्ट है, कौन सा भाग है जिसमें पंचायतों से रिलेटेड प्रावधान किए गए हैं। पार्ट का यहाँ पे आपको नाम बताना है। <clears throat> तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? हमारे भारतीय संविधान का जो भाग नौ है यह पंचायतों से रिलेटेड प्रावधान करता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भाग नौ, यानी कि ऑप्शन जो आपका यहाँ पे ए वाला दिया गया है उसके बारे में आपको याद रखना है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसका किससे संबंध है? तो पंचायतों से जुड़े जो प्रावधान है आपको भाग नौ में मिलेंगे। वहीं भाग नौ ए जो आपका अमेंडमेंट के थ्रू जोड़ा गया है, भाग नौ ए में किसको रखा गया है? नगर पालिकाओं को रखा गया है। वहीं भाग नौ बी में किसको रखा गया है? तो भाग नौ बी में जो है सहकारी समितियों को रखा गया है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत में उच्चतम न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? भारत के उच्चतम न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? तो इनका क्या नाम था? तो आप याद देखिएगा लीला सेठ, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही जाएगा। लीला सेठ जो है ये भारत में उच्चतम न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश थी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत का, यहाँ पे थोड़ा सा आप करेक्शन कर लीजिएगा इस प्रश्न में, पिछले वाले प्रश्न में यहाँ पे उच्चतम न्यायालय की बात की गई है, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की बात की गई है ना। तो सुप्रीम कोर्ट की जहाँ पे बात है तो सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश थी मीरा साहिब फातिमा बीबी। तो राइट आंसर यहाँ पे फातिमा बीबी हो जाएगा। वहीं यहाँ पे हाई कोर्ट पूछा था कि हाई कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी, तो हाई कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश थी लीला सेठ। तो दोनों में आपको डिफरेंस याद रखना है। अगर हाई कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश पूछ लें तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? लीला सेठ हो जाएगा। वहीं सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश पूछ ले तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? फातिमा बीबी हो जाएगा। तो इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत रत्न जो है भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में से प्रश्न पूछा गया है और आगे भी पूछा जाएगा। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, जो भारत रत्न है ये भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कहा जाता है, माना जाता है। वही जो पहला भारत रत्न पुरस्कार था उन्नीस सौ चौवन में दिया गया था। किसको दिया गया? तो तीन लोगों को दिया गया था, सी राजगोपालाचारी, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और चंद्रशेखर वेंकट रमन। इन तीन लोगों को उन्नीस सौ चौवन में पहला भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया था?
तो सिटीजनशिप एक्ट कब पारित किया गया था? 1955 में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो आपका बी यहाँ पे है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ यहाँ पे पूछा गया है कि क्या होता है। तो ये इसका अर्थ होता है माउंट ऑफ द डेड, यानी कि मृतकों का टीला इसको हम कहते हैं। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, मृतकों का टीला। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को कब स्वीकृत किया गया था? यहाँ पे संविधान सभा की बात हो रही है कि संविधान सभा ने हमारे राष्ट्रीय ध्वज को कब स्वीकृत किया था। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 22 जुलाई 1947 को। ये डेट आपके दिमाग में होनी चाहिए। 22 जुलाई 1947 को संविधान सभा के द्वारा हमारे राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को स्वीकृति प्रदान की गई थी। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। वहीं 24 जनवरी 1950 को क्या हुआ था? <clears throat> तो 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा के द्वारा हमारे राष्ट्रीय गान जनगण मन और हमारे राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम इन दोनों को स्वीकृति प्रदान की गई थी। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? आरबीआई की यहाँ पे बात हो रही है, तो आरबीआई की स्थापना 1935 में हुई थी। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह कहाँ से लिया गया है? भारत का राष्ट्रीय चिन्ह कहाँ से लिया गया है? तो सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ से, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा था? बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा था? तो वैलेंटाइन सिरोल के द्वारा जो है बाल गंगाधर तिलक को अशांति का जनक कहा गया था। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भारतीय मानक समय रेखा 5 राज्यों के माध्यम से गुजरती है, तो इनमें से कौन सा राज्य ऐसा नहीं है जहां से भारतीय मानक समय रेखा नहीं गुजरती है? तो आइए देख लेते हैं। तो एक ट्रिक आप याद कर लीजिएगा, इस ट्रिक के माध्यम से इन 5 राज्यों को आप आसानी से याद कर सकते हैं जहां से भारतीय मानक समय रेखा गुजरती है। तो ये ट्रिक कौन सी आपकी है? मौका, M O you C A. तो एम से आपका क्या हो जाएगा? एम से आपका एम पी यानी कि मध्य प्रदेश हो जाएगा, ओ से आपका उड़ीसा हो जाएगा, यू से आपका उत्तर प्रदेश, सी से छत्तीसगढ़ और ए से आपका आंध्र प्रदेश। तो ये 5 ऐसे राज्य हैं जहां से भारतीय मानक समय रेखा गुजरती है। तो इसमें से कौन सा ऐसा राज्य है जहां से भारतीय मानक समय रेखा नहीं गुजरती है? तो बिहार से जो है यह रेखा नहीं गुजरती है। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से आज का जो सातवां पार्ट था इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ का वीडियो के री एग्जाम के लिए, उसको हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.